करनाल पुलिस ने अवैत शराव व लाहन के तसक्रों पर शिकंजा कसा है पुलिस अभियान चला कर आरोपय को काबू कर रही है आपको बता दे कि नशे का अवैत कारोबार करने वालों के खिलाव पुलिस सक्त कारेवाही कर रही है ताकि नशे के अवैत कारोबार पर लगाम लगाई जा सके पूलिस ने 22 आरोप्य को काबू करके भारी मातरा में अवैशरा वलाहन ब्रामत किया है पूलिस ने 27 जुलाई से 3 अगस्त तक अवियान चलाकर कई तसक्रों को काबू किया बता दे कि पूलिस अधिक्षक सुरिंदर सिंग भोरिया के दिशा निर्देश के अ बोतल अवैशराब वो 570 किलोग्राम लाहन ब्रामत किया गया जिलाकरनार के अलग-अलग दो थाना शेत्रों से 3 आरोप्य को गिरुफतार कर उनके खिलाफ मामनेदर्जकर कारेवाही अमल मिलाई गई आरोप्यो से कुल 40 बोतल अवैश देशी शराब वो 30 किलोग्राम ला अप्रेल को दो आरोपय को गिरफतार कर उनके कबजे से कुल 178 बोतल अवैस शराब बरामत की गई थी इसे संबन में 31 जुलाई को चार आरोपय को भी गिरफतार किया गया अरोपय के कबजे से कुल 56 बोतल वह एक पववा अवैस शराब बरामत की गई आरोपय के खिलाफ माम जुलाई को चार आरोपियों को गिरफतार कर उनके कबजे से कुल 43 बोतल अवैज शराब बरामत की गई वह 27 और 28 जुलाई को कुल 5 आरोपियों को काबू किया गया आरोपियों के कबजे से 55 बोतल अवैज शराब 180 किलोग्राम लाहन बरामत किया गया यहाँ आपको बताते चले कि आरोपियों के खिलाफ अवैद शराब रखने बेचने वह बनाने के अपराद में आपकारी अधिनियम के तहट जिला करनाल के अलग-अलग थानों में मामले दर्ज कर कारेवाही अमल में लाई गई है जिला पुलिस करनाल द्वारा करनाल वासियों से अपील करते हुए कहा गया कि अवैद नशे के कारोबार के खिलाफ करनाल लिवासी नस्दी की पुलिस स्टेशन पुलिस चोंकी या पुलिस कंट्रोल डूम में इसकी सूचना दे सुचना देने वाले का नाम गुप्त रखा जाएगा और नशे का अवयत कारोबार करने वाली लोगों के खिलाफ सक्त कारेवाही की जाएगी ताकि नशे के अवयत कारोबार पर लगाम लगाई जा सकते